तो द्रौपदी मूर्मू के राष्ट्रपति चुने जाने पर मध्य प्रदेश बीजेपी में जश्न का माहौल है। बीजेपी प्रदेश अध्यक्ष V D Sharma ने द्रौपदी मूर्मू के राष्ट्रपति चुने जाने पर बधाई और शुभकामनाएं दी हैं। साथ ही प्रदेश की जनता की ओर से भी बधाई दी है। इसके अलावा V D Sharma ने Kamal Nath और दिग्विजय सिंह पर भी निशाना साधा है।
कल देश का जो राष्ट्रपति चुना गया, ये गौरव का दिन इस देश के लिए है और पूरा देश इस बात के लिए हर्ष और उल्लास के साथ बहन द्रौपदी मूर्मू जी का स्वागत देश के अंदर आम जनमानस ने किया। एक सौ तीस करोड़ जनता ने नई निर्वाचित राष्ट्रपति बहन द्रौपदी मूर्मू जी को लोगों ने स्वागत पूरे देश के अंदर किया है। मैं भी मध्य प्रदेश की भारतीय जनता पार्टी की ओर से, मध्य प्रदेश की हमारी साढ़े आठ करोड़ जनता की ओर से जो ऐतिहासिक निर्णय इस देश के अंदर हुआ है, इसके लिए मैं भारत की पहली जनजाति समाज और दूसरी बार महिला राष्ट्रपति जो चुनी गई है, उसके लिए मैं उनको बहुत बधाई देता हूं। उन्नीस लोगों ने अंतरात्मा की आवाज पर विधायकों ने भारत के इस ऐतिहासिक निर्णय में माननीय प्रधानमंत्री और एनडीए के नेतृत्व के निर्णय के साथ अपनी अंतरात्मा की आवाज पर बहन द्रौपदी मूर्मू जी को उन्नीस विधायकों ने cross voting करके इस भारत के ऐतिहासिक निर्णय में उन्होंने अपनी सहभागिता निभाई।
तो देखिए, अब राष्ट्रपति चुनाव में कहीं ना कहीं ये बीजेपी एनडीए के लिए जश्न का माहौल है और बीजेपी ने इसे बड़ा दाव के तौर पर खेला है, क्योंकि मध्य प्रदेश में अब अगले साल चुनाव होना है और मध्य प्रदेश के विधायकों ने काफी ज्यादा समर्थन दिया है। लेकिन कहीं ना कहीं जिस तरह से राष्ट्रपति चुनाव में उन्नीस विधायकों ने cross voting की है, अब इस cross voting के चलते कांग्रेस भी लगातार घिरती हुई चली जा रही है और सवाल उठ रहे हैं कांग्रेस पर, उसके वजूद पर, उसकी साख पर। ऐसे में अब आने वाले समय में कांग्रेस इसको लेकर किस दिशा की ओर देखेगी और क्या कुछ सोचेगी, ये बड़ा सवाल बनता है। और इसी पर आइए रुख कर लेते हैं, मेरे संवाददाता भोपाल से जुड़ चुके हैं जितेंद्र। जितेंद्र, अब लगातार कांग्रेस पर सवाल उठने लग गए हैं। राष्ट्रपति चुनाव में द्रौपदी मूर्मू की जीत हुई, कहीं ना कहीं एनडीए में जश्न का माहौल देखने को मिल रहा है, खुश है बीजेपी, लेकिन अब कांग्रेस के लिए कहीं ना कहीं जो साख है वो दांव पर लग गई है।
बिल्कुल, देखिए एक सौ छियालीस वोट मध्य प्रदेश से जो द्रौपदी मूर्मू हैं उनको मिले हैं विधायकों की अगर हम वोट की बात करें, और ऐसे में जिस प्रकार से हम तो दस से बारह का जो एक आकलन था वो पहले से बताया जाता है कि करीब एक दर्जन जो cross voting है कांग्रेस की तरफ से वो हो सकती है, लेकिन उन्नीस कांग्रेस के जो वोट हैं वो एनडीए की उम्मीदवार द्रौपदी मूर्मू जी को डले हैं।
हम्म
और इसके अलावा अगर हम बात करें तो जिस प्रकार से बीएसपी, सपा और निर्दलीय के वोट हैं वो भी द्रौपदी मूर्मू को डले हैं।
हम्म हम्म
तो यहाँ पर नो डाउट ये कहना गलत नहीं होगा कि जिस प्रकार से वोटिंग हुई है वो कहीं ना कहीं कांग्रेस खेमे में हलचल बढ़ा रही है।
हम्म
जबकि कांग्रेस ने दावा किया था कि उनके पास उनके जो विधायक हैं वो उनके जो प्रत्याशी हैं यशवंत सिन्हा उन्हीं के लिए वोटिंग करेंगे और इसके अलावा बीजेपी की तरफ से उन्होंने कहा था कि बीजेपी के कुछ लोग उनके लिए वोटिंग कर सकते हैं।
हम्म
लेकिन यहाँ तो पूरा खेल ही उल्टा हो गया है।
बिल्कुल। हम्म
करीब उन्नीस वोट कांग्रेस के जो कांग्रेस एम एल ए है उनके उन्नीस वोट बीजेपी की जो एनडीए की उम्मीदवार थी उनको डले हैं और इसके अलावा जो निर्दलीय और तमाम लोगों को मिलाकर एक सौ छियालीस जो वोट है वो बीजेपी के तरफ से मतलब एनडीए की तरफ जाते हुए नजर आ रहे हैं।
हम्म हम्म
तो ऐसे में कहना कि जो कांग्रेस खेमा है उसमें ये जिम्मेदारी बढ़ती है कि आखिर कहाँ कमी रह गई कि कांग्रेस अपने तमाम विधायकों को समझा नहीं पाई।
हम्म हम्म बिल्कुल।
ऐसे उन्नीस विधायक जिन्होंने खुलकर draupadi murmu का समर्थन किया, तो ये कहीं ना कहीं कहना गलत नहीं होगा कि Kamal Nath और दिग्विजय सिंह जिस प्रकार से दावा कर रहे थे वो दावे कहीं ना कहीं खोखले साबित हुए हैं और अब ऐसे में उन्हें अपनी पार्टी पर ध्यान देने की बेहद आवश्यकता है, क्योंकि जिस प्रकार से यहाँ पर पहले तो जो जनजातीय समुदाय का कार्ड खेला गया और उस कार्ड के आधार पर यह बताने के प्रयास किया गया, क्योंकि हमने देखा था कि Kamal Nath के निवास पर आदिवासी समुदाय के जो बीजेपी के नेता आते हैं, सांसद और विधायक हों, वो सभी Kamal Nath के निवास पर पहुंचे थे और उन्होंने वोट देने की अपील की थी।
हम्म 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 बिल्कुल। हम्म ठीक।
और इसका असर भी देखने को मिला कि कांग्रेस के तमाम लोगों ने तो कांग्रेस को वोट किया ही, लेकिन उन्नीस ऐसे विधायक निकले जिन्होंने बीजेपी को वोट कर दिया।
हम्म बिल्कुल जितेंद्र, अब कांग्रेस के लिए जाहिर तौर पर ये चिंताजनक स्थिति है, क्योंकि जो कांग्रेस की स्थिति आज के समय पे बन गई है वो आने वाले समय में कांग्रेस के लिए बहुत बड़े सवाल पैदा कर रही है। लेकिन अगर बात की जाए बीजेपी की, एनडीए की, तो आने वाले समय में मध्य प्रदेश में चुनाव है, बीजेपी आखिर इसको किस तरह से भुनाने की कोशिश करेगी, क्योंकि बीजेपी के हक में कहीं ना कहीं ये फैसला गया है।
बिल्कुल देखिए बिल्कुल देखिए दो हज़ार तेईस में मध्य प्रदेश में विधानसभा का चुनाव होना है। उसके पहले राष्ट्रपति चुनाव में हमने देखा है कि किस प्रकार से जो उन्नीस कांग्रेस के एम एल एस थे उन्होंने एनडीए के उम्मीदवार के लिए वोटिंग की है।
हम्म
नगरीय निकाय चुनाव का जो परिणाम निकल कर आया है उसमें नगर पंचायत और ग्रामीण क्षेत्र में बीजेपी की पकड़ अच्छी मजबूत होती नजर आई है और ऐसे में महज एक साल के बाद चुनाव होना है मध्य प्रदेश में।
हम्म
तो जिस प्रकार से बीजेपी अलग अलग समाज के जो कार्ड है वो खेल रही है, उसका असर कहीं ना कहीं दो हज़ार तेईस के चुनाव पर भी होता हुआ नजर आएगा।
हम्म हम्म
आप देखिएगा कि दो हज़ार तेईस के चुनाव में भारतीय जनता पार्टी जिस प्रकार से अभी वर्तमान में हमने देखा है कि जो cross voting हुई है, इसके पहले जो नगरीय निकाय के चुनाव के रिजल्ट निकल कर आए, इनका असर भी दो हज़ार तेईस के चुनाव में पड़ेगा और शायद यही वजह है कि बीजेपी पूरी तैयारियों में जुट गई है।
बिल्कुल।
कांग्रेस के विधायकों को भुनाने में बीजेपी ने कहीं ना कहीं पूरी तरीके से ये हिम्मत वो निकाली है। और हमने देखा था कि इसके पहले भी कांग्रेस के कई विधायक थे जो बीजेपी के साथ जुड़ गए थे, मध्य प्रदेश में भाजपा की सरकार बन गई थी।
हम्म हम्म
ऐसे में उन्नीस विधायकों का और समर्थन एनडीए को मिल गया और कुछ वोट तो यहाँ पर कैंसिल भी हुए हैं।
हम्म
अगर उन कैंसिल वोटों की भी संख्या सही तरीके से आई तो ये भी पता चल जाता कि शायद ये जो संख्या थी एक सौ छियालीस की और भी ज्यादा जा सकती थी। तो दो हज़ार तेईस का जो चुनाव मध्य प्रदेश में विधानसभा का होगा उसमें वर्तमान में हुई cross voting और इसके पहले नगरीय निकाय चुनाव के जो परिणाम है वो बेहद ज्यादा असर डालेंगे।
हम्म बिल्कुल, जो असर है वो बहुत ज़्यादा पड़ने वाला है और बीजेपी के लिए कहीं ना कहीं अब ये खुशी की खबर है और आने वाले समय में जो विधानसभा चुनाव होना है मध्य प्रदेश में, कहीं ना कहीं राहत भरी खबर है, क्योंकि बीजेपी के हक में फैसला आया है। लेकिन अगर हम बात कांग्रेस की करें जितेंद्र, तो कांग्रेस में लगातार स्थिति बिगड़ती जा रही है। अब आखिर ऐसी क्या रणनीति बनानी चाहिए कांग्रेस को कि अपने आप को वो साबित कर सके, वो अब कहीं ना कहीं स्टैंड करने लायक बन सके?
बिल्कुल, देखिए Congress को रणनीति तो Congress पार्टी के अंदर ही Congress पार्टी के नेता बैठकर बनाएंगे।
हम्म
उनकी रणनीतियां अभी तक वर्तमान में जितनी भी बनती हुई नजर आई है वो कहीं ना कहीं फ्लॉप होती हुई यहाँ पर नजर आई है।
हम्म
हालांकि ये कहना गलत नहीं होगा कि मध्य प्रदेश में जिस प्रकार से नगरीय निकाय में जो सोलह नगर निगम के रिजल्ट निकल कर आया उसमें पाँच पे Congress ने कब्जा किया, पाँच सीटें बीजेपी से छिनाई जरूर है, लेकिन जिस प्रकार से स्थिति बनी हुई है वहाँ पर बीजेपी के पार्षद ज़्यादा जीत कर आए हैं, तो यहाँ पर देखिए फिफ्टी फिफ्टी का जो मार्जिन है वो भी होता हुआ नजर आया है। तो अब ऐसे में Congress को यहाँ पर कहीं ना कहीं जो अपनी एक ठोस रणनीति है उसके तहत ही काम करना पड़ेगा।
हम्म
दो हज़ार तेईस में मध्य प्रदेश में विधानसभा का चुनाव होना है और उसके पहले ही Congress ने सबक नहीं लिया तो वाकई में इसके जो परिणाम है वो अच्छे निकल कर नहीं आएंगे।
हम्म
और अब अगर Congress को जागना है तो उसको तमाम अपने लीडर्स के साथ बैठकर चिंतन मंथन करना चाहिए, कहाँ कहाँ गड़बड़ियाँ हुई हैं, क्यों आखिर cross voting की, की जरूरत यहाँ पर हो गई कि Congress के विधायकों को cross voting करनी पड़ी।
बिल्कुल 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 चिंतन मंथन की बहुत ज्यादा जरूरत है Congress को, और अब नहीं जागे तो फिर कब जागेंगे, ये बड़ा सवाल बनकर आता है, क्योंकि जो स्थिति सामने निकल कर आ रही है Congress की वो काफी ज्यादा चिंताजनक है।
इन तमाम चीजों पर कहीं ना कहीं फैसला लेना पड़ेगा, तब जाकर दो हज़ार तेईस।
बहरहाल बहुत बहुत शुक्रिया जितेंद्र तमाम जानकारी के लिए। और जो